पचहत्तर साल तक संघ bjp के हर उतार चढ़ाव को देखने वाले नेता की पारी क्या अब समाप्त हो गई है? bjp में जनरेशन शिफ्ट 2014 के लोकसभा चुनाव से ही होने लगा था और 2019 के चुनाव तक लग रहा था कि ये चक्र पूरा हो जाएगा। इसी चक्र की आखिरी कड़ी जो नेता बन रहा है वो पार्टी से नाराज है। आइए एक नज़र डालते हैं उसी नेता के करियर ग्राफ पर जिसने bjp को अपने जीवन से सींचा। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। 2019 का लोकसभा चुनाव कई नए चेहरों के लिए शुरुआत थी, तो वहीं कई पुराने चेहरे यादों की धूल में दफन होने की ओर थे। ऐसा ही एक चेहरा है मुरली मनोहर जोशी का। जोशी को ना तो इस बार उनकी पार्टी ने टिकट दिया था और ना ही अब उनका नाम स्टार प्रचारकों की सूची में शामिल किया गया था। राजनीतिक विशेषज्ञों की राय में इसे जोशी के राजनीतिक प्रस्थान की भूमिका माना जा रहा था। मुरली मनोहर जोशी bjp के कोई आम नेता नहीं रहे। पार्टी के जन्म से पहले, दौरान और बाद में उनकी भूमिका बेहद बड़ी है। उन्हें bjp के इतिहास से अलग करके देखा ही नहीं जा सकता। पूर्वी यूपी की राजनीति में पैठ जमाने वाले डॉक्टर जोशी का जन्म 5 जनवरी उन्नीस सौ चौंतीस को देश की राजधानी दिल्ली में हुआ था। उनके पिता मनमोहन जोशी केंद्रीय लोक निर्माण विभाग में इंजीनियर थे। महज 24 दिन की उम्र में उनके सिर से पिता का साया उठ गया। मां की ममता तले वो ननिहाल में ही पले बढ़े। बिजनौर, अल्मोड़ा, मेरठ, इलाहाबाद में उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से उन्होंने भौतिकी विज्ञान में एमएससी और स्पेक्ट्रोस्कोपी में डीफिल किया। आगे चलकर यही वो भौतिक विभाग में पढ़ाने लगे और विभाग के अध्यक्ष भी बने। इलाहाबाद में ही उनकी मुलाकात प्रोफेसर राजेंद्र सिंह उर्फ रज्जू भैया से हुई। भविष्य में रज्जू भैया सरसंघ चालक बने। रज्जू भैया के सानिध्य में ही डॉक्टर जोशी ने संघ कार्य तेज कर दिया। इलाहाबाद के गांव-गांव जाकर वो प्रवास करने लगे। नौकरी के साथ संघ पर काम जोर शोर से तब तक चला जब तक वो पूरी तरह राजनीति में ही रचबस नहीं गए। मुरली मनोहर जोशी की शादी हिंदी साहित्य के सशक्त हस्ताक्षर शिवानी की छोटी बहन तरला से हुई। तरला मध्य प्रदेश के रायपुर में अंग्रेजी की व्याख्याता थी। शादी के बाद उन्होंने डॉक्टर जोशी के साथ रहना शुरू कर दिया, जिसके चलते उन्हें अध्यापन छोड़ना पड़ा। मुरली मनोहर जोशी के दिल्ली स्थित घर के सामने ही आरएसएस की शाखा लगती थी। देखा देखी वो उसमें हिस्सा लेने लगे। उन्नीस सौ चौवालीस से उनका संबंध संघ से जो बना तो वो आज तक कायम है। साल उन्नीस सौ अड़तालीस में गांधी हत्या के बाद संघ पर पहला प्रतिबंध लगा तो उनके स्वयंसेवकों की तरह जोशी भी पुलिस के खिलाफ सड़क पर उतरे और गिरफ्तारी दी। अगले साल उन्नीस सौ उनचास में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के गठन में उन्होंने अहम हिस्सेदारी निभाई। इसी संगठन में साल उन्नीस सौ तिरपन में वो राष्ट्रीय महामंत्री भी बने। उन्नीस सौ बावन में जनसंघ की स्थापना में भी उनका रोल रहा, चाहे उन्नीस सौ चौरानवे का गोरक्षा आंदोलन हो या फिर उन्नीस सौ पचपन छप्पन का किसान आंदोलन। डॉक्टर जोशी ने हर बार सब पहले से अधिक उत्साह के साथ लड़ाई लड़ी। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्हें जनसंघ की इलाहाबाद शाखा का संगठन मंत्री नियुक्त किया गया। फिर उन्नीस सौ चौहत्तर आया और इंदिरा गांधी शासन के खिलाफ ताल ठोकने वालों में से वे भी एक बने।
उन्नीस महीने तक जोशी ने आपातकाल में जेल काटी। आखिरकार आपातकाल की रात खत्म हुई और उन्होंने अल्मोड़ा से चुनाव जीतकर पहली बार संसद में कदम रखा। मुरली मनोहर जोशी को जनता पार्टी या संसदीय दल का महासचिव नियुक्त किया गया तो उन्होंने अपने दायित्व को बढ़ चढ़कर निभाया। bjp की स्थापना भी उन्हीं के सामने हुई। अटल और आडवाणी के बाद वो पार्टी के सबसे बड़े नेता के तौर पर उभरे। बुद्धिजीवी होने के साथ साथ डॉक्टर जोशी शानदार वक्ता और बेहतरीन संगठनकर्ता साबित हो रहे थे। डॉक्टर जोशी bjp के संस्थापक महामंत्री बने और उन्नीस सौ छियानवे से 2004 तक उन्होंने संसद में इलाहाबाद का प्रतिनिधित्व किया। साल उन्नीस सौ छियानवे में bjp ने केंद्र में सरकार बनाई और अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में देश के गृह मंत्री बने। उन्नीस सौ अंठावन में उन्होंने मानव संसाधन विकास मंत्रालय के साथ विज्ञान एवं तकनीकी तथा महासागर विकास मंत्रालय संभाला। ये मुरली मनोहर जोशी ही थे जिन्होंने विज्ञान और तकनीकी मंत्री के तौर पर देश को परमाणु शक्ति संपन्न बनते देखा। उस वक्त प्रधानमंत्री वाजपेयी ने पूर्व पीएम शास्त्री के नारे को संबोधित करते हुए कहा था, जय जवान जय किसान जय विज्ञान। आतंक के खिलाफ पहली बार राजनीतिक स्तर पर बड़ा अभियान चलाने वाले डॉक्टर जोशी कन्याकुमारी से कश्मीर तक उन्होंने एकता यात्रा निकाली। bjp के अध्यक्ष के तौर पर जोशी ने 26 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को श्रीनगर के लाल चौक पर तिरंगा फहराया। बाबरी विध्वंस के समय भी जोशी मौके पर मौजूद थे। 6 दिसंबर को lal krishna adwani, अशोक सिंघल और मुरली मनोहर जोशी जब कार सेवकों के सामने पहुंचे तो धक्का मुक्की हुई। किसी तरह संघ के स्वयंसेवकों और बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने उन्हें बचाया। जब गुंबद गिरने की खबर मिली तो रामकथा कुंज के मंच पर खड़े आडवाणी, सिंघल और जोशी फिक्रमंद दिखे। उधर उमा भारती बेहद खुश थी। उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वो खुशी में डॉक्टर जोशी की पीठ पर चढ़ गई। बाद में जो हुआ वो इतिहास है। डॉक्टर जोशी मोदी युग के बाद भी अपना राजनीतिक करियर बचा पाने में कामयाब रहे थे। उन्हें मोदी के लिए साल 2014 में वाराणसी सीट छोड़नी पड़ी थी, लेकिन बदले में उन्हें कानपुर सीट मिली और वो जीते। लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्हें खड़े होने का मौका तक नहीं मिला। माना जा रहा है कि अब उनकी राजनीतिक करियर पर विराम लग गया है, इसीलिए तो मार्गदर्शक मंडल में बैठा दिया गया है।